Hi friends, welcome back to Study Classes. तो प्यारे दोस्तों, एक बहुत बड़ा अपडेट जो आ चुका है वो है UGC NET December examination को लेकर कि आपका जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। हमारे पास यहाँ पे एक पब्लिक नोटिस भी आ चुका है NTA की तरफ से, और इसके साथ साथ अगर आप UGC NET की वेबसाइट पे जाएंगे तो वहां पे आपको एक इंफॉर्मेशन बुलेटिन भी देखने को मिल जाएगा। इस इंफॉर्मेशन बुलेटिन में आपको बहुत सारी डिटेल्स मिल जाएंगी एलिजिबिलिटी के रिगार्डिंग कि कितनी एज लिमिट होनी चाहिए, कितने मार्क्स होने चाहिए, सब चीजें आपको इसके अंदर मिल जाएंगी। मोटा मोटी अगर मैं आपको बताऊं तो कोई चेंज नहीं है, जो पिछली बार था वैसा ही इस बार भी है, कोई नेगेटिव मार्किंग वगैरह कुछ इंट्रोड्यूस नहीं किया गया है। और जो इंपॉर्टेंट डेट्स हैं आपकी, एग्जामिनेशन कब होने वाला है, ये सारी चीजें मैं फटाफट से अभी आपके साथ यहाँ पर डिस्कस कर लेता हूँ। तो प्यारे दोस्तों, यहाँ पे है जी आपके सामने जो इंपॉर्टेंट बातें हैं। सबसे पहली लाइन में जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्टिंग मोड में ही आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। तो NTA ने एक बार पंगा जरूर लिया कि पेन पेपर मोड में कराएं, बट वो पंगा आप जानते हैं कितना असफल रहा था, कितनी कितनी यहाँ पे इश्यूज क्रिएट हो गए थे। तो अभी उन्होंने कहा कि भाई कंप्यूटर बेस्ड टेस्टिंग मोड में ही करवाने वाले हैं, बट वहां पे हमें थोड़ी सी दिक्कत ये आ जाती है कि मल्टीपल शिफ्ट में पेपर होता है, नॉर्मलाइजेशन होती है, फिर किसी को किसी के कम मार्क्स में भी सिलेक्शन हो जाता है और किसी के ज्यादा में भी सिलेक्शन नहीं हो पाता। चलिए देखते हैं कि इस बार हमारा एग्जाम क्या मल्टीपल शिफ्ट में होता है या फिर एक ही शिफ्ट में होता है। और अगर हम बात करें एप्लीकेशन प्रोसेस की तो 19 नवंबर से आपका प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। तो अभी अभी अगर आप UGC NET की वेबसाइट विजिट करेंगे तो ये वेबसाइट का लिंक आपको यहाँ पे लिख रखा है जी, तो आप इसे विजिट करेंगे तो यहाँ पे आपको अप्लाई now का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आप एप्लीकेशन प्रोसेस को स्टार्ट कर सकते हैं। और एप्लीकेशन आपको कंप्लीट करनी है जी 11 December तक। उसके बाद मौका दिया जाएगा करेक्शन का कि कोई गलती हो गई थी एप्लीकेशन में तो आप उसे करेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद NTA आपको सिटी सेंटर बता देगा कि कौन से सिटी में आपका एग्जामिनेशन होगा, और फिर एडमिट कार्ड की डेट्स भी आ जाएंगी। मुद्दे की बात है कि एग्जाम कब होगा। देखो जी, सबसे बड़ी अपडेट ये है कि December में पेपर नहीं होगा। सर December में पेपर नहीं होगा? जी हाँ, December का जो पेपर है वो होगा आपका जनवरी के अंदर। तो एक बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अभी टाइम क्योंकि December के लिए ज्यादा बचा नहीं था, अगर December में ही कंडक्ट करा लेते तो कितना ही पढ़ लेते हम 20-25 दिन में। बट अगर आप अभी एस्टिमेट लगाओगे तो आपके पास 40-50 दिन आराम से मिल जाएंगे। जिनका पेपर तो लास्ट में होगा 19 जनवरी को, तो उनको तो 2 महीने मिल गए इस पेपर के लिए, और आराम से तैयारी फिर आपकी यहाँ पे कंप्लीट हो सकती है। तो आपके लिए एग्जामिनेशन के डेट्स आ चुके हैं, एग्जामिनेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। तो अभी किस चीज का इंतजार कर रहे हो? आपकी जो पढ़ाई है उसे फटाफट से वापस से रीस्टार्ट कीजिए। आप जो ढीले पड़े हुए थे वापस से दुरुस्त हो जाइए, और आपका जो भी कंप्लीशन का पेंडिंग पड़ा हुआ है काम उसे कंप्लीट कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, दबा के पीवाईक्यूज लगाइए, ताकि इस एग्जाम में आप अपना जो गोल है उसे जरूर अकम्प्लिश कर ले।
प्यारे दोस्तों, यहाँ पे हमारे सामने कुछ और इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है। वैसे तो बहुत ही नॉर्मल सी है, बट हाँ एक इंस्ट्रक्शन की तरफ मैं आपकी नजर डलवाना चाहता था क्योंकि इसको लेकर कई बार क्वेरी रहती है। तो ये सेकंड नंबर इंस्ट्रक्शन है जी, जो आपको कहती है कि आप एक से ज्यादा एप्लीकेशन फॉर्म फाइल नहीं कर सकते। तो कई बार लोग पूछते हैं कि सर हम कॉमर्स और मैनेजमेंट दोनों से क्या एप्लीकेशन फॉर्म डाल दें, तो जी नहीं, आपको केवल अपने सब्जेक्ट से ही एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे भरना होगा। तो ये कुछ इंस्ट्रक्शंस है जिनको आप एक बार अपने एंड पे रीड आउट कर सकते हैं। एंड प्यारे दोस्तों, अगर आप ये सोच रहे हो कि इस एग्जामिनेशन के लिए आपको अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, आपकी प्रिपरेशन अभी अधूरी है, तो मैं ये मानता हूँ कि आपकी प्रिपरेशन देखो कभी भी पूरी हंड्रेड परसेंट तो कंप्लीट हो नहीं सकती है। जो स्टूडेंट्स अपना JRF का गोल भी अकम्प्लिश कर लेते हैं, अगर आप उनसे पूछोगे कि क्या उन्होंने सिलेबस का एक एक टॉपिक कंप्लीट कर लिया था, सब कुछ कर लिया था क्या, तो वो आंसर देंगे नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। तो आप जितना अपने एंड से मैक्सिमम प्रिपेयर कर सकते हैं आप वो कीजिए। आप इस, इस चीज के बारे में मत सोचिए कि जब मेरा सिलेबस कंप्लीट होगा तभी एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाएगा, तो ऐसा कभी नहीं होगा। हमेशा आपकी जो मेन पढ़ाई होने वाली है, सीरियस वाली पढ़ाई होने वाली है, वो एग्जाम से 50 दिन पहले, एग्जाम से 2 महीने पहले ही होने वाली है। तो अभी अच्छी बात यह है कि December में पेपर नहीं है, जनवरी में पेपर है, अच्छा खासा समय आपके पास अवेलेबल है। तो जो भी आपकी चीजें बची हुई है आप उनको प्रिपेयर कर सकते हैं, रिवीजन करना चाहते हैं, प्रैक्टिस करना चाहते हैं, जो भी करना चाहते हैं आपके लिए एम्पल टाइम यहाँ पे अवेलेबल है। जितनी भी आपकी प्रिपरेशन है आप पेपर जरूर देकर आइए। अगर नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, बट अगर हो गया तो आपका कहीं ना कहीं कुछ गोल जो है वो अकम्प्लिश हो जाएगा नेट का या फिर JRF का, तो जरूर आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना चाहिए। एंड प्यारे दोस्तों, Everstudy Classes के UGC NET Commerce और मैनेजमेंट के कोर्सेज पे अभी आपको फ्लैट 50% ऑफ देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप सोच रहे थे कि एग्जामिनेशन की डेट आ जाए उसके बाद प्रिपेयर करेंगे, रिवाइज करेंगे, या फिर कुछ टॉपिक्स आपके बचे हुए जिनको आप कवर अप करना चाहते हैं, तो it is a master course, इसमें आपको सब कुछ मिलेगा। आप जिस हिसाब से जो करना चाहते हैं वो आप इस कोर्स से कर सकते हैं। Paper 1 प्लस Paper 2 का कोर्स भी आप चेकआउट कर सकते हैं। हमारी ऐप या फिर वेबसाइट पर जाके आपको सारी डिटेल्स यहाँ पे मिल जाएंगी। सो थैंक यू प्यारे दोस्तों, ये था जी हमारे लिए एक बहुत बड़ा अपडेट December examination को लेकर। तो आपका एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और मैं यही कहूंगा कि फटाफट से इस एग्जामिनेशन के लिए अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई करने के बाद फिर आपका जो प्रिपरेशन है आप उस पर फोकस कीजिए। आपका जो भी चीजें टॉपिक्स बची है उनको एक बार आइडेंटिफाई कीजिए, उनको फटाफट से कोशिश कीजिए कंप्लीट करने का। उसके बाद अपने PYQ प्रैक्टिस और मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस पे आप फटाफट से आ जाइए ताकि इस एग्जामिनेशन में आप अपना जो भी गोल है उसे अकम्प्लिश कर सकें। आज के लिए सेशन में इतना ही जी, मिलते रहेंगे रेगुलरली और डिस्कस करते रहेंगे बहुत सारी चीजें आपके साथ। यहाँ पे आपसे विदा लेते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Till then good bye, take care, all the best.